हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का NCERT zone में। eduteria current affairs का पूरा video हम लोग कर चुके हैं, video फॉर्म में पूरा मैगजीन कवर हो चुका है। एक टॉपिक बचा हुआ है, वो है sports. Sports में काफ़ी अपडेशन की भी ज़रूरत है, तो इवन हम अपडेट करेंगे। लाइक इसमें फीफा वर्ल्ड कप के बारे में दिया नहीं है, ऑस्ट्रेलियन ओपन के बारे में पुराना वाला डेटा दिया हुआ है, तो इस समय हम अपडेट भी करेंगे, अपडेट करके बताएंगे और इवन ये भी बताएंगे कौन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और एक चीज़ और, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो 19 साल का पेपर है, 19 पेपर है टोटल, 39th BPSC से लेके हमने हर सब्जेक्ट का बनाना स्टार्ट कर दिया है। आपको 5-10 पेज में, 5 से 7 पेज में, ए फोर साइज पेज में के आसपास आपको मिल जाएगा। सारा क्वेश्चन है, इवन गेस क्वेश्चन है, जो प्रीवियस ईयर सारा क्वेश्चन है रिपीटेड वाला को हटाकर, उसके अलावा कुछ गेस क्वेश्चन है, और एक काफ़ी ज़्यादा हैंडी है और ये काफ़ी मदद करेगा आप लोग को। तो इस नंबर पे कांटेक्ट करके वो pdf ले सकते हैं आप। नंबर क्या है मैं आपको बताता हूँ, 9582062485, दो नंबर है। और ये अभी सरस्वती पूजा और रिपब्लिक डे के मौके पे, क्योंकि 26 जैन को है, तो 26% ऑफ है हमारे सारे कोर्सेज पे। आप ज़रूर अवेल करना, बहुत ही लो कॉस्ट लेकिन काफ़ी इफेक्टिव कोर्सेस है, तो आप ज़रूर इसको चेक कर सकते हैं। पहले आप, पहले आप क्या करो, डेमो video मांग लो, डेमो video देख लो, उसके बाद आपको अच्छा लगे तो ज़रूर ज्वाइन करना। तो चलिए शुरू करते हैं। Sports वाला सेक्शन इस video में डिस्कस करेंगे, सारा हम डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। पहला है क्रिकेट से रिलेटेड। अभी हम शुरू में क्रिकेट से रिलेटेड करते हैं। सबसे पहले एशिया कप है, मेंस एशिया कप, कुछ भी याद नहीं रखने की ज़रूरत है। दुबई में हुआ था, श्रीलंका जीता था, पाकिस्तान सेकंड नंबर पे आया था, श्रीलंका 6 टाइम जीता था। वुमेन्स एशिया कप की बात करें तो बांग्लादेश में हुआ था, वेन्यू है बांग्लादेश, इंडिया जीता था 7 टाइम, श्रीलंका रनर अप रहा था। उसके बाद ईरानी ट्रॉफी क्या होता है, ईरानी ट्रॉफी होता क्या है एक्चुअली, देखो ये है तो क्रिकेट ट्रॉफी, कौन ऑर्गेनाइज करता है, बीसीसीआई ऑर्गेनाइज करता है। तो दो टीम होती है, एक तो रेस्ट ऑफ इंडिया होता है और दूसरा वो होता है जो उस साल रणजी जीता होता है। याद रखना, जो उस साल रणजी जीता होता है उससे मैच होता है रेस्ट ऑफ इंडिया के साथ। तो इसमें रनर अप कौन रहा, सौराष्ट्र रहा, जीता कौन, विनर रेस्ट ऑफ इंडिया जीता। तो दोनों टीम के बीच होता है। सौराष्ट्र जरूर इस साल क्या जीता रहा होगा, रणजी जीता रहा होगा। उसके बाद रणजी ट्रॉफी की बात करें, रणजी ट्रॉफी 2021-22 की बात करें तो इसमें कौन रहा, फाइनल मैच किस किस के बीच हुआ, एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु के हुआ और विनर मध्य प्रदेश रहा, रनर अप मुंबई रहा।
तो आप तो बोलोगे यहाँ तो मध्य प्रदेश में नहीं जीता है, नहीं तो मध्य प्रदेश का अभी मध्य प्रदेश जो जीता है ना उसका वाला ईरानी ट्रॉफी नहीं हुआ है। ये अभी जो ईरानी ट्रॉफी हुआ ना वो 2019-20 में ही, 19-20 में जो सौराष्ट्र जीता था बंगाल के खिलाफ, उस समय का अभी ईरानी ट्रॉफी हुआ है। अगली बार जब ईरानी ट्रॉफी होगा ना तो उस समय मध्य प्रदेश वाला आएगा। और 2020-21 में तो आपको पता है कोविड नाइन्टीन के कारण हुआ ही नहीं था, सिर्फ एक साल गैप था आ, ये Ranji trophy. IPL twenty fifteenth edition of IPL की बात करते हैं 2022, गुजरात टाइटंस जीता, पहली बार आया था। स्पॉन्सर कौन है? टाटा, याद रखिए। Runner up Rajasthan Royals. Orange cup वगैरह सब नहीं पूछेगा, जोस बटलर, और purple cup Yuzvendra Chahal. Player of the match Hardik Pandya, ये ध्यान रख सकते हो। Player of the season Jos Buttler, ठीक है। उसके बाद मेन ये याद रख सकते हो कि फाइनल मैच कहाँ पे हुआ? नरेंद्र मोदी स्टेडियम पे। दो नई टीम आई थी, एक तो गुजरात जायंट्स और एक लखनऊ, ठीक है ना, देख लेना। और शिखर धवन पहला बैट्समैन बना जो आईपीएल में 700 बाउंड्री हिट किया, बाउंड्री में चौका और छक्का दोनों होता है। और हार्दिक पांड्या फास्टेस्ट क्रिकेटर बना जो 106 लगाया आईपीएल में। इस पूरे में आपको विनर का याद रखना है, उसके बाद जो नई टीम आई है वो याद रख सकते हो, स्टेडियम याद रख सकते हो, और कुछ ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, ठीक है ना, ये ध्यान रख सकते हो थोड़ा बहुत। उसके बाद ICC women's cricket world cup 2022, ICC women's cricket world cup 2022 New Zealand में हुआ, याद रखिएगा। विनर ऑस्ट्रेलिया रहा और रनर अप इंग्लैंड रहा। Winner Australia, runner up England. ICC women's cricket world cup है। अब फोर्टीन्थ अंडर नाइनटीन, अंडर नाइनटीन है क्रिकेट वर्ल्ड कप की बात करते हैं। अंडर नाइनटीन कहाँ पे हुआ? वेस्ट इंडीज में हुआ, वेस्ट इंडीज में। इंडिया पांचवी बार जीता है टाइटल इंडिया। कैप्टन कौन रहा? यश धुल, यश धुल कैप्टन है। Runner up England. Player of the match कौन है? राज अंगद बाबा इंडिया से। और डेवाल्ड ब्रेविस साउथ अफ्रीका एक प्लेयर ऑफ द सीरीज हुआ। इसमें से कुछ भी याद नहीं रखने की जरूरत है, आप ज़्यादा से ज़्यादा इवेंट कहाँ पे हुआ ये ध्यान रख सकते हो। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 इंडिया नहीं जीता, नहीं पूछने का चांसेस है। यूएई और ओमान में हुआ, ये पूछ सकता है प्लेस, लेकिन क्योंकि ये भी नहीं पूछेगा क्योंकि इसके बाद एक और तो हो गया ना, इसके बाद एक और वर्ल्ड कप हो गया ना, ये कौन जीता? इसके बाद जो हुआ वो 2022 वाला, 2022 वाला हुआ कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में हुआ, ऑस्ट्रेलिया। और जीता कौन? इंग्लैंड जीता। रनर अप कौन रहा? न्यूजीलैंड रहा, नहीं पाकिस्तान रहा, पाकिस्तान।
ठीक है, ये ध्यान रख सकते हैं। डेविड, ये सब कुछ नहीं याद रखना है। Syed Mushtaq Ali T twenty trophy ये जीता तमिलनाडु और रनर अप रहा कर्नाटका, ये भी सिर्फ ये याद रखना। सैयद मुश्ताक। विजय हजारे हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश। तो इस पूरे पेज में बस बहुत सारे फैक्ट दिख रहे हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट कौन कौन है? आ, ये अंडर वुमेन वाली ऑस्ट्रेलिया जीता, अंडर 19 वाला वेस्ट इंडीज में हुआ। उसके बाद 2021 वाला नहीं पूछेगा क्योंकि 2022 वाला ऑलरेडी हो चुका है ऑस्ट्रेलिया में, और ऑस्ट्रेलिया नहीं जीता, इंग्लैंड जीता। सेकेंड स्थान पे कौन रहा? सेकेंड स्थान पे रहा पाकिस्तान। सैयद मुश्ताक में तमिलनाडु जीता और विजय हजारे में हिमाचल प्रदेश जीता। कुछ और इवेंट है, जैसे इंडियन क्रिकेट टीम के कैप्टन है Rohit Sharma has become the first Indian to play 400 T twenty. 400 T twenty खेलने वाले पहले प्लेयर है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल। सिर्फ इंटरनेशनल की बात नहीं कर रहे, सारा मिला के बात कर रहे हैं, याद रखना। Indian women cricket team fast bowler Jhulan Goswami है, वो रिटायरमेंट रिटायर हो गई। वो ओडीआई में सबसे हाई ज़्यादा विकेट लेने वाली वुमेन है, 255, अभी रिटायर हुई है। उसके बाद <clears throat> सितंबर 2020 Indian cricketer Suresh Raina announced his retirement from all forms of cricket. ठीक है, सारे क्रिकेट के अलग फॉर्म, चाहे आईपीएल कुछ भी नहीं करेंगे। 2020 में धोनी जिस दिन रिटायर हुए उसी दिन उन्होंने रिटायर लिया था, ये तो हम सबको पता है। इनको ऑनररी डॉक्टरेट को किस यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी से प्रोवाइड किया गया? यूनिवर्सिटी ऑफ वेल्स चेन्नई का है। ठीक है, और विराट कोहली बना है फर्स्ट प्लेयर जो तीनों फॉर्मेट के 100 मैच खेल चुके हैं। ठीक है, याद रखना, become the first player to play 100 match in all three format of all the games. Kieron Kieron Pollard ये पहले प्लेयर बने टी ट्वेंटी में जो 600 टी ट्वेंटी मैच खेल लिए। उसके अलावा जेम्स एंडरसन ये फास्ट बॉलर में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले बन गए, फास्ट बॉलर में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले हैं। ठीक है, ये टोटल 950 इंटरनेशनल क्रिकेट के विकेट ले चुके हैं। ठीक है ना, टेस्ट में ये थर्ड नंबर पे आते हैं, पहले नंबर पे आते हैं मुरलीधरन और सेकंड नंबर पे आते हैं शेन वार्न। फ्रेंच क्रिकेटर है गुस्टावे मैकॉन, ये यंगेस्ट प्लेयर बने हैं जो कि टी ट्वेंटी में उन्होंने शतक निकाले, फ्रेंच क्रिकेटर है। आईसीसी ने, ने मेंबरशिप दी, ये काफी इंपॉर्टेंट है। किस किस को मेंबरशिप मिला? उज्बेकिस्तान, कंबोडिया और कोटे डी आइवरो आइवरी। ठीक है ना, और कहाँ पे मीटिंग हुआ था? बर्मिंगम में।
उसके बाद नेक्स्ट है, रिसेंटली इंग्लैंड के लेंसेयार क्रिकेट ग्राउंड, इसका नाम चेंज कर दिया गया किसके नाम पे? सुनील गावस्कर जी के नाम पे, ठीक है ना। और इस क्रिकेट ग्राउंड को ओन कौन करता है? Bharat sports and cricket club, याद रखना। और मोहम्मद सामी सबसे तेज 150 ओडीआई विकेट लेने वाले बैट्स बॉलर बन गए। उसके अलावा जसप्रीत बुमराह ने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है, एक ओवर में, टेस्ट में एक ओवर में सबसे ज़्यादा रन मारने वाले प्लेयर बन गए हैं। वो 29 उन्होंने मारा और इंग्लैंड के खिलाफ, स्टुअर्ट ब्रॉड के खिलाफ, स्टुअर्ट ब्रॉड के खिलाफ, ब्रायन लारा का इससे पहले था। Indian cricketer Virat Kohli has become the first Indian to reach 200 million follower on social media platform Instagram. ये भी पूछेगा। Rohit Sharma has become the second Indian batsman after Virat Kohli to score 10,000। Simple पूछेगा, सबसे पहले दस हज़ार T twenty run, T twenty में सिर्फ इंटरनेशनल की बात नहीं करें, आईपीएल की बात करें। ये पूछ सकता है भाई, ये पूछे हुआ था इस एक, एक बारी कि स्टीव स्मिथ बना है fastest player to score 8000 run in the history of test cricket. उसके अलावा इंडिया की वुमेन क्रिकेट टीम है ऋचा घोष, ये बनी है fastest women player to score fastest 50 for India in ODI. ये नीचे आती थी, अभी ये अंडर 19 के तरफ से गई है खेलने, याद रखना। चेन्नई सुपर किंग्स बना है फर्स्ट स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न, ये याद रखना क्योंकि मार्केट कैपिटलाइजेशन कितना हो गया, छिहत्तर सौ करोड़, ठीक है ना। Indian cricket team become the world's first team to play thousand ODI match. India पहला टीम बना है जो एक हज़ार वनडे मैच खेल चुका है। और ये कहाँ पे, ये मैच कहाँ पे हुआ? वेस्ट इंडीज के खिलाफ नरेंद्र मोदी स्टेडियम पे। ऋषभ पंत बने हैं fastest Indian player to score fastest fifty, first Indian player to fastest test fifty in test cricket 28 ball में, ठीक है। उसके अलावा मोहम्मद शमी ने सबसे कम गेंद में टेस्ट क्रिकेट में 200 लिया है विकेट, ठीक है ना, किसके लिए? इंडिया के लिए। उसके बाद न्यूजीलैंड के प्लेयर एजाज पटेल अभी 10 विकेट वाले लिस्ट में शामिल हो गए। इससे पहले जिम लेकर और अनिल कुंबले थे। सबसे पहले हम फुटबॉल की बात करते हैं तो फीफा वर्ल्ड कप हुआ है 2022 में। फीफा कहाँ पे हुआ? कतर में हुआ। जीता कौन? अर्जेंटीना। रनर अप कौन रहा? फ्रांस। इतना क्लियर है। अब देख लेते हैं किस किस को कौन कौन से अवार्ड मिले। काफी फेमस अवार्ड सब है, मैं सारा लिखा दे रहा हूँ यहाँ पे क्योंकि ये अपडेटेड नहीं है थोड़ा।
सबसे पहले फ्रांस के प्लेयर थे मवापे, मवापे, इनको कौन सा अवार्ड मिला? गोल्डन बूट अवार्ड है, याद रखिए, मवापे को बूट, बूट, ठीक है। उसके बाद है मेसी, मेसी को कौन सा मिला? बॉल, गोल्डन बॉल, ये बात याद रखिएगा। उसके बाद है अर्जेंटीना के, अर्जेंटीना के जो गोलकीपर है जिनका नाम है मार्टिनेज, इनको मिला globe, golden globe award, golden globe. पता है ये फीफा आपने देखा ही जो होगा, ये पेनाल्टी शूट आउट में पहुंच गया था, ठीक है ना। उसके अलावा सबसे यंगेस्ट प्लेयर का अवार्ड, सबसे यंगेस्ट प्लेयर का अवार्ड मिला फर्नांडेज को, ये भी अर्जेंटीना के हैं। उसके बाद आपसे पूछा फेयर प्ले अवार्ड किस देश को मिला, ये मिला इंग्लैंड को, ये मिला फेयर प्ले। तो आप देख सकते हो ना, मवापे को क्या बूट, बूट याद रखना। मेसी को क्या मिला? बॉल, बॉल। मार्टिनेज को क्या मिला? ग्लोब। मार्टिनेज किसका है? अर्जेंटीना का भी गोलकीपर। उसके बाद फर फर्नांडेज को मिला अर्जेंटीना का है ये, इसको मिला सबसे young player of the year, young. चलिए कोई दिक्कत है इतने में, हमने याद कर लिया। उसके अलावा ये सब पूछने का चांसेस बहुत कम है। साउथ एशिया फुटबॉल फेडरेशन की बात होती है, इसमें एक है वुमेन वाला, एक है अंडर ट्वेंटी वाला, एक है अंडर सेवेंटीन वाला, ठीक है ना। तो साउथ एशियन कंट्री खेलती है। तो आप देखो इंडिया कहाँ पे जीता है, जो मेंस अंडर ट्वेंटी वाला होता है उसमें रन विनर रहा है, ठीक है ना। और उसके अलावा अंडर सेवेंटीन वाला में विनर रहा है, लेकिन वुमेन वाला में बांग्लादेश विनर रहा है, सेकेंड जगह पे नेपाल, नेपाल दो जगह रनर अप रहा है, ठीक है ना। बांग्लादेश एक जगह जीता है, एक जगह रनर अप, भारत दो जगह जीता है। अब देखो अंडर सेवेंटीन वाला कहाँ पे हुआ, मेंस वाला श्रीलंका में हुआ, और अंडर ट्वेंटी वाला उड़ीसा इंडिया में हुआ, और वुमेन वाला नेपाल में हुआ, ये याद रख सकते हैं, ठीक है। इतना याद रख सकते हैं ना, नहीं याद रखना तो आप छोड़ सकते हो, वो याद रख लिए काफ़ी है फीफा वाला, क्योंकि फुटबॉल से क्वेश्चन बनेगा। मान लो फुटबॉल से एग्जामिनर क्वेश्चन बनाने का कोशिश करता है या उनका मन है बनाने का, पहले किसको चुनेगा भाई, फीफा को ना प्रेफरेंस देगा, ऐसे ही क्वेश्चन बनता है ना। दुरंत कप, ठीक है ना, दुरंत कप ये वेन्यू कहाँ पे है, कोलकाता में। जीता कौन, Bengaluru football club, Mumbai city second स्थान पे। संतोष ट्रॉफी की बात करते हुए फुटबॉल से रिलेटेड है। ईरानी ट्रॉफी हमने देखा क्रिकेट से रिलेटेड है। सिंपल पूछा संतोष ट्रॉफी किससे रिलेटेड है, दुरंत कप किससे रिलेटेड है, तो ये सब पता चलता है कि ये फुटबॉल से रिलेटेड है। सुपर लीग वाला नहीं पूछेगा जनरली, ये हैदराबाद एफसी जीता, केरला ब्लास्टर रनर अप रहा, ये नहीं पूछेगा। संतोष ट्रॉफी केरला जीता, वेस्ट बंगाल रनर अप। उसके बाद वुमेन्स यूरो कप की बात करें, women's euro, euro cup England जीता, रनर अप रहा जर्मनी, वुमेन यूरो।
उसके बाद है इंडिया की वुमेन फुटबॉलर है जिनका नाम है मनीषा कल्याण, ठीक है ना। ये become the first Indian to open the European club tournament women's champion league. ये वहाँ पे ये खेलेगी European club tournament women's league champions league में मनीषा कल्याण, ठीक है ना। फीफा वुमेन वर्ल्ड कप 2023 ये कहाँ पे होगा? ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में हुआ। मैस्कॉट क्या रखा है? जूनी, इसको बोलते हैं पेंगुइन, पेंगुइन। तो FIFA under FIFA women world cup 2023 की बात कर रहे हैं। और 2026 वाला जो फीफा वर्ल्ड कप होगा कहाँ पे होगा? यूएसए, कनाडा और मैक्सिको, तीनों जगह मिला के होगा। उसके बाद अंडर 17 वुमेन्स वर्ल्ड कप ये कहाँ पे हुआ? थ्री इंडियन स्टेट्स में हुआ, महाराष्ट्र, गोवा और उड़ीसा। बाईजू का स्पॉन्सरशिप, बाईजू ने स्पॉन्सरशिप लिया है फीफा वर्ल्ड कप में, याद रखना है आपको। न्यू फुटबॉल नेम जिसका नाम है अल रिहला, इसको रिलीज किया गया फी, फीफा वर्ल्ड कप के लिए। और इसको किसने रिलीज किया? एडिडास। एडिडास ने अल रिहला, सिंपल पूछेगा अल रिहला क्या है भाई, तो अल रिहला एक फुटबॉल है जिसका नाम दिया गया है। किस लिए फुटबॉल रिलीज किया गया? फीफा वर्ल्ड कप के लिए। स्पेनिश फुटबॉलर है जिसका नाम है एलेक्सिया पुटलेस, इनको ऑनर किया गया है वुमेन्स वैलन डियोर, ठीक है ना। उसके बाद player with second highest number of international goal Sunil Chhetri का है, second highest number of international goal. Portugal के जो क्रिस्टियानो रोनाल्डो है पहले फुटबॉलर बने जो स्कोर कर चुके 800 गोल, ठीक है ना, highest goal scorer in the international football. He broke the world record of 111 international goal, उसका रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ा। लॉन टेनिस की बात करते हैं। टेनिस में देखो अभी मैं सो आ, उसका, क्योंकि अभी आपको पता है अभी टीवी पे ऑस्ट्रेलियन ओपन देता है, इसका फाइनल है ट्वेंटी नाइन्थ जैन को, याद रखना ट्वेंटी नाइन्थ जैन को। अब तक के लिए जब तक नहीं हमें पता है, अब तक नहीं हुआ फाइनल 2023 वाला, तो मेंस के सिंगल विनर कौन है? सिंगल है राफेल नडाल, और रनर अप कौन है? मेडलेव, ठीक है ना। ये कहाँ से है? स्पेन से, ये है रसिया से। वुमेन सिंगल की विनर है एस्ले बार्टी, ऑस्ट्रेलिया से, ये रनर अप है कोलिंस, ये यूएसए से है कोलिंस, ठीक है ना। आप थोड़ा सा ध्यान रखना, आपको याद हो जाएगा। अब देखो यानी फ्रेंच ओपन, फ्रेंच ओपन तो आपको पता है राफेल नडाल किसी को जीतने नहीं देते। फ्रेंच ओपन और उसके अलावे ऑस्ट्रेलियन ओपन, ये दोनों कौन जीते? राफेल नडाल, ये याद रख सकते हैं। उसके बाद विम्बलडन कौन जीते हैं? नोवाक जोकोविच, सर्बिया से है। और यूएस ओपन किन्होंने जीता? अल्कार्ज, स्पेन के, स्पेन के Alcaraz, Carlos Alcaraz. Runner up नहीं पूछता है, रूड है नॉर्वे के। और उसके बाद वुमेन की सिंगल विनर कौन है? ईगा, ईगा, ईगा पोलैंड की है, ईगा पोलैंड की है।
विम्बलडन में कौन है? एलेना, एलेना कजाकिस्तान की है, एलेना कजाकिस्तान की है। उसके अलावा वुमेन सिंगल एगा पोलैंड वाली, फ्रेंच, देखो फ्रेंच भी जीती है और यूएस ओपन भी जीती है, तो फ्रेंच और यूएस दोनों जीतने वाले कौन है? ईगा, ठीक है ना। और नडाल पहले प्लेयर बने हैं जो 22 सिंगल ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं, याद रखना। ये चारों ही ग्रैंड स्लैम में आते हैं, इन चारों को जोड़ के बात कर, जोड़ के बात करते हैं, ठीक है। डेविस कप की बात करते हैं, डेविस कप जीतता कौन है? रसिया, और रनर अप रहा है क्रोएशिया। डेविस कप सिंपल पूछेगा डेविस कप किस गेम में होता है, तो सबसे पहले टेनिस। और स्विस टेनिस प्लेयर है स्विट्जरलैंड के रोजर फेडरर, उन्होंने अनाउंस कर दिया रिटायरमेंट के, ये 20 ग्रैंड स्लैम टाइटल जीत चुके हैं। उसके अलावा American tennis player Serena Williams ने भी अनाउंस किया है रिटायरमेंट का, ठीक है ना। और ये 20 प्लस ग्रैंड स्लैम जीत चुकी है ये भी। तो सेरेना विलियम्स ने भी संन्यास ले लिया और अभी इन्होंने भी संन्यास ले लिया, उन्होंने रोजर फेडरर ने, ठीक है, याद रख सकते हो। सेरेना विलियम्स टोटल 23 ग्रैंड स्लैम जीती है, ये याद ध्यान रख सकते हो, 23। सर्बियन टेनिस प्लेयर है नोवाक जोकोविच, वो पहले प्लेयर बन गए हैं जो 80 मैच जीत चुके हैं ऑल 4 ग्रैंड स्लैम में, जो चारों ग्रैंड स्लैम है ना, चारों उसमें जीत चुके हैं। ऑस्ट्रेलियन टेनिस प्लेयर है एस्ले बाटी, उन्होंने रिलायंस अभी अनाउंस किया है कि वो रिटायर हो, हो जाएगी। अब यहाँ पे देखो एस्ले बाटी कौन सा जीते है, ऑस्ट्रेलियन ओपन जीती है, और ऑस्ट्रेलियन ओपन है ऑस्ट्रेलिया से ही है और रिटायर हो गई। बैडमिंटन की बात करते हैं तो badminton B W F world कुछ छूटा है यहाँ पे, इंडियन फीमेल प्लेयर है सानिया मिर्जा, अनाउंस किया ये भी रिटायरमेंट, 4 ग्रैंड स्लैम अवार्ड इन्होंने भी जीत रखा है। उसके अलावा बैडमिंटन की बात करते हैं, बी डब्ल्यू वर्ल्ड चैंपियनशिप 2022, ध्यान देना ये इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड चैंपियनशिप ऐसे कब पूछते हैं, कहाँ पे हुआ, टोक्यो में हुआ। उसके बाद ब्रॉन्ज मेडलिस्ट कौन है, मेंस डबल में, मेंस डबल में, क्योंकि इंडिया का प्लेस काफ़ी नीचे रहा और एकमात्र मेडल जीता, वो भी कहाँ से, ब्रॉन्ज मेडलिस्ट जीता मेंस के डबल में, चिराग शेट्टी और सात्विक सैराज रानी रनकी रेड्डी, ठीक है। तो आप देखो बहुत सारे गेम हुए होंगे, जैसे सिंगल हुआ होगा तो उसमें मेंस डबल वाला, मेंस डबल उसमें चिराग शेट्टी और सात्विक सैराज, ये इन दोनों ने मेडल जीता है, याद रखना आप लोगों को, ठीक है। तो इंडिया का प्लेस क्या है, नौवा प्लेस है, और इंडिया सिर्फ एक मेडल जीता, वो भी ब्रॉन्ज। सिंगापुर ओपन 2020 की बात करते हैं, पीवी सिंधु जीती है, रनर अप रहे वांग जी यिंग चाइना की।
थॉमस कप की बात करते हो, ये थॉमस कप मतलब मेंस बैडमिंटन, उबेर कप मतलब वुमेन्स बैडमिंटन। थॉमस कप कहाँ पे हुआ? बैंकॉक में हुआ। उबेर कप भी बैंकॉक में हुआ। यहाँ पे इंडिया जीता पहली बार यार, ये काफी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। थॉमस कप, थॉमस कप कौन सा है? मेंस बैडमिंटन है, मेंस बैडमिंटन। और वो जीता कौन? इंडिया जीता। उबर कप वुमेन्स बैडमिंटन है, वो कौन जीता? साउथ कोरिया जीता है, साउथ कोरिया, याद रखना है। उसके अलावा चाइना रनअप रहा। All England badminton championship, all England badminton championship, उसमें मेंस के सिंगल विनर रहे विक्टर एलेक्सन एक्सेल्सन। उसके अलावा याद रखना मेंस के सिंगल के रनर अप रहे, रनर अप इसी के रनर अप रहे लक्ष्य सेन, जो कि सिल्वर मेडल जीता। याद रखिए ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन चैंपियनशिप के रमन आ, के रनर अप कौन रहे? लक्ष्य सेन। सिंपल पूछा लक्ष्य सेन कौन सा मेडल जीता in England all Indian all England badminton championship में। योनेक्स सनराइज इंडिया ओपन 22 की बात करें, ये न्यू दिल्ली में हुआ। योनेक्स सनराइज इंडिया ओपन, इसको भी लक्ष्य सेन जीता। ये फर्स्ट उनका सुपर 500 टाइटल है। सिंगापुर ओपन, ये तो पीवी सिंधु ने जीता। स्विस ओपन बैडमिंटन 22, इसका टाइटल किनको मिला? पीवी सिंधु, ये जीती है। इनको एक और चीज बनाया गया बी डब्ल्यू एफ एथलीट कमीशन के, इनको जो one of the six six member चुना गया उनमें से एक मेंबर इनको भी चुना गया। उसके अलावा वुमेन सिंगल टाइटल इन्होंने जीता पीवी सिंधु ने सैयद मोदी इंटरनेशनल टूर्नामेंट जो कि लखनऊ में हुआ, Syed Modi international tournament. Indian women shuttler है जिनका नाम है तस्मीन मीर, ये बनी है world number one junior badminton player. Tasmin Mir Mir is the first women to achieve the feat in B W F under nineteen में, ठीक है ना। ये वर्ल्ड नंबर वन पहुंच गई, ये बहुत बड़ी बात होती है। उसके अलावा बैडमिंटन प्लेयर है किदाम्बरी श्रीकांत, ये फर्स्ट इंडियन जो जीते हैं सिल्वर मेडल कहाँ पे? B W F world championship, B W F world championship जो कि स्पेन में हुआ। और विनर कौन रहा? लोह कीन ये, सिंगापुर के, ठीक है ना। बहुत सारे कप है यार। Unnati Hooda become the youngest Indian woman to win the Orissa Open 2022। इसमें super hundred badminton tournament women single title जीता नीति नाई नती हुडा।
बॉक्सिंग की बात करते हैं, वुमेन्स वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप की बात करें, वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप कहाँ पे हुआ? इस्तांबुल में हुआ, टर्की, ठीक है। उसके अलावा जीती कौन? निखत जरीन, बहुत फेमस निखत जरीन जीती, fifth Indian women to win the gold medal. She won the title by defeating Jitpong Jutamas of Thailand के, उसको हराया। इंडिया चौथे स्थान पर रहा जिसमें तीन मेडल इंडिया को मिले। पहले स्थान पर रहा टर्की, याद रखना। एक गोल्ड निखत जरीन को, दो ब्रॉन्ज मनीषा मौन और परवीन हुड्डा को। तजामुल इस्लाम, ठीक है ना, ये गोल्ड मेडल जीता है in under 14 age group the world kick boxing championship में, ठीक ना। तजामुल इस्लाम ये कहाँ पे हुआ? कैरो इजिप्ट में हुआ। टोटल 26 मेडल इंडिया जीता, 11 गोल्ड। रेसलिंग की बात करते हैं तो एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप है, एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप, ठीक है। उसमें वेन्यू कहाँ हुआ? मंगोलिया में हुआ था, याद रखिएगा। इंडिया की रैंक है फिफ्थ रेसलिंग में, तो इंडिया अच्छा है, फिर भी यहाँ पे रैंक है थोड़ा सा ठीक नहीं है, फिफ्थ। और इंडिया एकमात्र यहाँ पे गोल्ड जीता है एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप में, जिनका नाम है रवि कुमार दहिया। पहले स्थान पे इस रैंकिंग में कौन रहा? Japan. Ravi Kumar Dahiya become the first Indian to win gold medal in all three consecutive Asia wrestling championship में तीन का तीन गोल्ड मिला। सरिता मोर ये पहली इंडियन वुमेन बनी जो जीती है two consecutive gold medal at Asian wrestling championship. Asian wrestling championship में दो कंसेक्यूटिव गोल्ड जीतना अपने आप में बड़ी बात होती है, सरिता मोर ने करके दिखाया। Aman Sehrawat first Indian player to win a gold medal, Aman Sehrawat gold medal जीता। कहाँ पे भाई गोल्ड मेडल जीता? स्पेन में। स्पेन में क्या, कौन सा चैंपियनशिप हुआ था? Under 23 world wrestling, under 23 world wrestling championship, Aman Sehrawat. Indian wrestler है अंतिम पंघल, अंतिम पंघेल, ये बना है first Indian female wrestler to win a gold medal at under 20 world wrestling championship, जो कि बुल्गारिया में हुआ। चलो नेक्स्ट है विनेश फोगाट की बात करते हैं, वो ब्रॉन्ज मेडल जीती है 53 वाले के जी वाले कैटेगरी में। This is the second medal at world championship, ठीक है, याद रखिए। वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप की बात करते हैं, सर्बिया में होता है। इंडिया बजरंग पुनिया को वहाँ पे ब्रॉन्ज मेडल मिला। Under 20 Asia wrestling championship कहाँ पे हेल्ड इन बहरीन, ठीक है ना। और इंडिया को टोटल 22 मेडल मिले, इंडिया सेकेंड स्थान पर आया।
फोर्टी फोर चेस ओलंपियाड की बात करते हैं, इवेंट कहाँ पर हुआ? चेन्नई में, पहली बार भारत में हुआ था, याद रखिए। ऑर्गेनाइजर कौन है? तमिलनाडु गवर्नमेंट, ए आई सी एफ और एफ आई डी। मास्कोट क्या है? थाम्बी, थाम्बी मास्कोट है। ये chess knight, ये चेस नाइट। ओपन कैटेगरी में गोल्ड मेडल कौन जीता? उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान। इंडिया को ब्रॉन्ज मेडल मिला, याद रखें, इंडिया के बी टीम को ब्रॉन्ज मेडल मिला। वुमेन कैटेगरी में इंडिया की ए टीम को ब्रॉन्ज मेडल मिला, याद रखना। इंडिया के बी को ओपन कैटेगरी में, इंडिया के ए को वुमेन वाली कैटेगरी में। होस्ट, अब अगला कौन होस्ट करेगा? फोर्टी फोर तो हो गया भाई चेन्नई में, फोर्टी फिफ्थ होस्ट करेगा बुडापेस्ट, हंगरी, याद रखिएगा। उसके बाद world youth championship 2022, world youth championship 2022 कहाँ पे हुआ? रोमानिया में हुआ। विनर है अंडर 16 कैटेगरी के प्रणब आनंद, और उसके बाद अंडर 14 कैटेगरी के ए आर इलामा पार्थी, इलामा पार्थी। इंडिया के चेस ग्रैंड मास्टर है और अरविंद चिद-, चिदम्बरम, ठीक है ना। ये Dubai open class tournament title जीता है, Dubai international open chess tournament 2020। World chess championship की बात करते हैं, ये दिल्ली में हुआ और जीता कौन? मैग्नस कार्लसन, फिफ्थ चैंपियन बने, रनर अप यान नेपोनिया चेतली, ठीक है ना। उसके अलावा यान याद रखना, यान। Next 16 year old Indian player है डी गुकेश, ये बने हैं youngest player to defeat world chess championship, Magnus Carlsen को हराने वाले हैं गुकेश, ठीक है ना। और इससे पहले रिकॉर्ड किन के पास था? R Praggnanandhaa. Seventh grand master of India कौन है? राहुल श्रीवास्तव, जो कि तेलंगाना के। अदर स्पोर्ट्स की बात करते हैं, F I H hockey five S championship की बात करते हैं, स्विट्जरलैंड में हुआ। Hockey five S winner India रहा, रनर अप पोलैंड रहा। एशिया कप हॉकी टूर्नामेंट 2022 ये विनर साउथ कोरिया रहा है। Asia cup hockey tournament runner up Malaysia. F I H women's hockey world cup 2022 की बात करते हैं, स्पेन और नीदरलैंड में हो रहा है, विनर है नीदरलैंड और रनर अप अर्जेंटीना। इंडिया को नाइन्थ प्लेस मिला। उसके अलावा नेशनल हॉकी चैंपियनशिप टाइटल होता है ना, उसमें हरियाणा ने तमिलनाडु को हराया फाइनल में। और twelfth hockey India senior women national championship Russia won the first title by defeating in Karnataka. Women वाले में कर्नाटका को हरा के उड़ीसा जीता।
वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप की बात करते हैं, ये यूरोप में होता है, यूजीन में होता है, ओरेगांव में होता है, याद नहीं रखना, ये सब ये ध्यान भी नहीं रखना। पहले स्थान पर अमेरिका, इंडिया की रैंक है 33, काफ़ी अच्छा है। और Neeraj Chopra become the first Indian player to win a silver medal in javelin throw with a throw of 88.13। World athletics championship. World snooker championship England में हुआ, विनर है रोनी ओ सुलिवान, रोनर रोनी ओ सुलिवान इंग्लैंड का है। मार्क सेल्वी बने हैं winner of the world snooker championship fourth bar, Mark Selby. Pro kabaddi तो हमें पता है, आठवां तो कब का हो गया था, नौवां भी खत्म हो गया। जयपुर जीता नौवां, याद रखिएगा जयपुर। खेलो इंडिया यूथ गेम्स की बात करते हैं, हरियाणा में हुआ, यूथ गेम है। पहला प्लेस है हरियाणा का, सेकंड महाराष्ट्र का, थर्ड मास्कोट कौन था, जया। जया को हम ब्लैक बक बोलते हैं, और विजय, जया और विजय। मैस्कोट ऑफ हरियाणा कौन है, धाकर, धाकर यानी बुल। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम की बात करते हैं, बेंगलुरु में और उड़ीसा में पहला एडिशन हुआ 2020 में, 20 गेम प्ले किया गया। मैस्कोट कौन है, वीरा, वीरा एक एलिफेंट है, वीरा। उसके बाद पहला प्लेस आया जैन यूनिवर्सिटी का कर्नाटका, ये 20 गोल जीता, 7 सिल्वर और 5 ब्रॉन्ज। राइडर कप की बात करते हैं, गोल्फ से रिलेटेड है, यूएसए जीता, यूरोप सेकेंड स्थान पे। उसके बाद ISSF junior world cup 2022 की बात करते हैं, ये जर्मनी में। पहला प्लेस इंडिया को, 23 मेडल है, जिसमें 13 गोल्ड है, 15 सिल्वर और 5 ब्रॉन्ज। उसके बाद राहुल झाकर जाकर ये जीता है gold medal in the twenty fifth event, twenty fifth metre event in Chandgaon 2022 world shooting para sports world cup, जो कि साउथ कोरिया में हुआ। Avani Lekhara won the silver medal in tenth metre event, Pooja Agarwal 25 metre event. Mairaj Ahmad Khan ये पहले इंडियन प्लेयर शूटर बने हैं जो जी, जीता है gold medal in man skeet event at the ISF shooting world cup in South Korea. Avani Lekhara जिन्होंने जो गोल्ड मेडल जीती पैरा शूटिंग वर्ल्ड कप में और फ्रांस में। जूरीच डायमंड कप की बात करते हैं, जेवलिन थ्रो से रिलेटेड है, स्विट्जरलैंड में हुआ, new Delhi. Neeraj Chopra in the Lausanne diamond league meet जो कि स्विट्जरलैंड में हुआ, नीरज चोपड़ा वहां पे गोल्ड मेडल जीता, याद रखें, फर्स्ट इंडियन जो कि डायमंड लीग मीट में बैठे। इंडिया के जैवलिन थ्रोअर है देवेंद्र झझरिया, ये सिल्वर मेडल जीते कहाँ पे, world para athletics grand prix जो कि मोरक्को में हुआ। Sports Authority of India has launch initiative called Create for India to encourage sports person to participate in the Commonwealth Game.
94 ईयर ओल्ड है इंडियन स्प्रिंटर भगवानी देवी दागर, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, बाप रे, ठीक है ना। 100 मीटर स्प्रिंट में वर्ल्ड मास्टर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में जो कि फिनलैंड में हुआ। इंडियन की वेट लिफ्टर है शनापति गुरु नायडू, ये गोल्ड मेडल जीती है भाई I W F youth world championship के 55 केजी वाले कैटेगरी में। उसके बाद इंडिया के वेट लिफ्टर है हर्षदा शरद गरूर, ये पहले इंडियन वुमेन है जो गोल्ड मेडल जीता I W F junior world championship जो कि ग्रीस में हुआ, ठीक है। उसके बाद खेल महाकुंभ 2022 ये कहाँ पे हुआ? अहमदाबाद में। थर्टी फोर्थ नेशनल गेम है गुजरात में हुआ। मैस्कोट क्या था? स्वराज, स्वराज एशियाटिक लाइन की बात करते हैं। इनाग्रेशन किन्होंने किया? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। मोटो क्या है? Celebrating unity through sports. First best male player की बात करते हैं साजन प्रकाश स्विमिंग में, ये इंपॉर्टेंट है। नेशनल गेम्स की बात करें तो best men's player Sajan Prakash swimming और best female player Harshika Ramachandran, Harshika Ramachandran swimming में। शौर्यजीत खैरे ये माल मलखम्ब के हैं, ये पहले यंगेस्ट प्लेयर बने हैं जो कि मेडल जीता नेशनल गेम में, मलखम्ब गेम से है शौर्यजीत खैरे। पूजा पटेल बनी है first player to win the gold medal in yogasana, yogasana में गोल्ड मेडल जीती कौन है? Pooja Patel. Service sports control board इन्हें टॉप किया है the table with the total 128 medal, ठीक है। 37 नेशनल गेम कहाँ पे होगा? गोवा में हुआ। नेशनल गेम 2022 में कई गेम को ऐड किया गया है, जैसे mallakhamb, yogasana, sketching, sketch boarding, golf and soft tennis. Bihar, Goa और सिक्किम ओनली स्टेट जो गोल्ड मेडल, कोई मेडल ही नहीं जीत पाया। टॉप कौन किया? सर्विसेज। उसके सेकंड स्थान पे महाराष्ट्र। Bihar का 31 बार सिर्फ 2 ब्राउन जीता है, ठीक है। Bihar, Goa, Sikkim the only state who did not win the any gold medal, ठीक है ना, मतलब सिर्फ 2 ब्रॉन्ज जीता है Bihar. यहाँ से देखो, यहाँ तक तो हमने कर दिया। अब जो जो टॉपिक बचा है, लाइक मैं पहले बताता हूँ कौन कौन सा टॉपिक अभी बचा है, क्योंकि काफ़ी लंबा video हो जाएगा नहीं तो। Commonwealth game, Tokyo Olympics, Tokyo para Olympics और अपकमिंग sports and event, बस खत्म, ठीक है ना। तो नेक्स्ट video में हमको हम मिलते हैं। आपको 26% ऑफ चाहिए तो अभी मैसेज करो, किस पे? 9582062485।
और 69th BPSC जस्ट स्टार्ट होगा कब से, थर्टीन फेब से, ठीक है। उसके अलावा फर्स्ट फेब से हम लोगों ने इस चैनल पे सी सेट का क्लास आ रहा है, याद रखिए। उसके अलावा हिंदी का, हिंदी चाहे किसी भी एग्जाम के लिए लो, चाहे बहुत सारे एग्जाम होते हैं जिसमें हिंदी आता है, प्रीलिम्स में, मेंस में हिंदी का यूज करो, कुछ भी करो, पूरा हिंदी यहाँ पे कवर कराया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए thank you, thank you so much.